नमस्कार, आज हम पढ़ेंगे Phloem के बारे में। Phloem भी जाइलम की भांति एक जटिल प्रकार का स्थायी ऊतक है। इसे बास्ट या लेप्टॉन भी कहते हैं। पादप शरीर में कार्बनिक खाद्य पदार्थों का परिवहन या संवहन इसी ऊतक के द्वारा होता है। इस जटिल ऊतक की विभिन्न प्रकार की कोशिकाओं का उद्भव समान है, परंतु इनकी आकृति व कार्य भिन्न होती है। अतः यह एक हेट्रोजीनस टिश्यू है। Phloem को पुनः दो भागों में बांटा जा सकता है, प्राइमरी Phloem और सेकेंडरी Phloem. प्राथमिक Phloem प्राक एधा से, प्रोकैम्बियम से, जबकि द्वितीयक Phloem संवहन एधा से यानी वेस्कुलर कैम्बियम से बनता है। हम जानते हैं कि पौधे के अंदर प्राथमिक वृद्धि और द्वितीयक वृद्धि पाई जाती है। तो जो सेकेंडरी Phloem है वो सेकेंडरी ग्रोथ के समय बनता है। प्राइमरी Phloem पुनः दो भागों में बांटा जाता है, प्रोटोफ्लोएम और metaphloem. Protophloem first formed primary phloem होता है, जिसमें नैरो सीव ट्यूब्स पाई जाती हैं, जबकि metaphloem later formed primary phloem होता है, जिनमें सीव ट्यूब्स का साइज प्रोटोफ्लोएम की तुलना में ज़्यादा बड़ा होता है। Phloem चार मुख्य प्रकार की सेल्स या एलिमेंट से मिलकर बना होता है, लेकिन पादप समूह के आधार पर ये चार प्रकार जो हैं वो भिन्न-भिन्न प्रकार के होंगे। जैसे एंजियोस्पर्म्स में Phloem में मिलने वाले चार भाग sieve tube elements, companion cells, phloem parenchyma और Phloem फाइबर्स होंगे। लेकिन जिम्नोस्पर्म्स में सीव ट्यूब एलिमेंट्स की जगह सीव सेल्स, कंपेनियन सेल्स की जगह एल्ब्यूमिनस सेल्स पाई जाती हैं। तो इस प्रकार कौन सा पादप समूह अध्ययन कर रहे हैं उस आधार पर Phloem के घटक पाए जाएंगे।
पहला मेन कंपोनेंट जो है Phloem का वो सीव सेल्स कहलाता है जिम्नोस्पर्म्स में, टेरिडोफाइट्स में, और सीव ट्यूब एलिमेंट कहलाता है एंजियोस्पर्म्स में। एंजियोस्पर्म्स के अंदर सीव ट्यूब एलिमेंट जो हैं वो एक दूसरे के ऊपर अरेंज होकर और आपस में एक दूसरे से जॉइन होकर सीव ट्यूब का निर्माण करते हैं। इन सीव ट्यूब एलिमेंट्स की जो एंड वॉल्स हैं ये परफोरेटेड होती हैं, यानी इनमें पोर्स मिलते हैं, और जिस एंड वॉल पे ये पोर्स मिलते हैं उसकी आकृति एक सीव जैसी, छलनी जैसी होती है, इसलिए इस एंड प्लेट को सीव प्लेट कहते हैं। Oblique perforated septa. Food material का जो ट्रांसलोकेशन होगा वो इन्हीं सीव पोर्स के थ्रू होगा। सीव ट्यूब एक लिविंग सिनसाइट का एग्जाम्पल है, अर्थात एक सीव ट्यूब का निर्माण कई छोटी सीव ट्यूब एलिमेंट्स के एक दूसरे के साथ फ्यूज होने के पश्चात होता है। सीव ट्यूब एलिमेंट्स आपस में जुड़कर एक लॉन्ग ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर जो कि लॉन्गिट्यूडनली अरेंज होती है बनाते हैं। ये कंपेनियन सेल्स के साथ जुड़े हुए होते हैं। सीव ट्यूब एलिमेंट्स या टेरिडोफाइटा जिम्नोस्पर्म में मिलने वाली सीव सेल्स, ये दोनों थिन वॉल्ड सेल्स होती हैं और लिविंग सेल्स होती हैं, यानी जो सीव सेल्स या सीव ट्यूब एलिमेंट है यह Phloem का जीवित हिस्सा है, जीवित पार्ट है। एक मैच्योर सीव ट्यूब एलिमेंट में एक लार्ज वैक्यूल पाई जाती है जिसकी वजह से इसका कोशिका द्रव्य परिधि पर सीमित होता है तथा इसमें केंद्रक का अभाव होता है, इसीलिए इसे ई न्यूक्लिएटेड लिविंग सेल कहते हैं, सेल जिसमें न्यूक्लियस नहीं है। तो न्यूक्लियस के बिना इस सीव ट्यूब के कार्यों का नियंत्रण कौन करेगा? The function of sieve tubes are controlled by the nucleus of companion cells. Sieve tube के साथ जुड़ी हुई कंपेनियन सेल्स जो हैं वो इसके कार्यों का नियंत्रण करती हैं, क्योंकि उनमें केंद्रक पाया जाता है जो कंपेनियन सेल के साथ साथ सीव ट्यूब्स के कार्यों को भी नियंत्रित करता है।
अब जिम्नोस्पर्म्स और टेरिडोफाइटा में मिलने वाली सीव सेल्स और एंजियोस्पर्म्स में मिलने वाली सीव ट्यूब एलिमेंट्स के अंतर को और अच्छी तरह समझते हैं। यहाँ इस सारणी में आप इन दोनों के अंतर को अच्छी तरह देख सकते हैं। पहला हिस्सा सीव ट्यूब्स के बारे में है, दूसरा हिस्सा सीव सेल्स के बारे में है। जैसा हमने देखा था, सीव ट्यूब्स एंजियोस्पर्म्स में मिलती हैं। सीव सेल जो हैं ये लोअर वेस्कुलर प्लांट्स जैसे टेरिडोफाइटा और जिम्नोस्पर्म्स में मिलती हैं। सीव ट्यूब सदैव कंपेनियन सेल्स के साथ होंगी, जबकि सीव सेल्स में कंपेनियन सेल्स अनुपस्थित होती हैं। सीव ट्यूब्स में वेल मार्क्ड और डिफरेंशिएटेड सीव एरिया मिलते हैं, यानी सुस्पष्ट सीव एरियाज इनमें मिलते हैं, जबकि सीव सेल्स में ये इतने स्पष्ट नहीं होते। सीव ट्यूब्स में ये जो सीव एरियाज हैं ये सीव प्लेट्स पर रेस्ट्रिक्टेड रहते हैं, जो इन सीव ट्यूब्स की ऑब्लिक या ट्रांसवर्सली प्लेस्ड क्रॉस वॉल्स होती हैं, जबकि सीव सेल्स में सीव एरिया जो होते हैं ये स्कैटर्ड होते हैं, ये रेडियल वॉल्स पे भी हो सकते हैं और एंड वॉल्स पे भी हो सकते हैं। एक सीव ट्यूब का निर्माण कई छोटी वर्टिकली प्लेस्ड सीव एलिमेंट से मिलके होता है, जबकि सीव सेल्स जो हैं वो अकेली होती हैं, इलोंगेटेड होती हैं और विद टेपरिंग एंड वॉल्स होती हैं। इस चित्र में आप Phloem के अंदर सीव ट्यूब एलिमेंट को देख सकते हैं। इस सीव ट्यूब एलिमेंट में आपको एंड वॉल्स जो हैं वो सीव प्लेट की फॉर्म में दिख रही हैं, जिसमें आपको पोर्स दिख रहे हैं। इन पोर्स से ही दो जो सीव ट्यूब एलिमेंट्स होंगे उनमें भोज्य पदार्थ जो हैं उनका आवागमन होगा। इन सीव ट्यूब एलिमेंट के साथ आपको कंपेनियन सेल दिखाई दे रही है, जिसका केंद्रक सीव ट्यूब एलिमेंट को भी नियंत्रित करता है। आप इस चित्र में कंपेनियन सेल के साथ Phloem में उपस्थित एक और कंपोनेंट Phloem पैरेन्काइमा को भी देख सकते हैं।
कंपेनियन सेल्स, हम ये जानते हैं कि जो कंपेनियन सेल्स हैं ये सिर्फ एंजियोस्पर्म्स में पाई जाती हैं। ये अति विशिष्ट प्रकार की मृदुत्तक कोशिकाएं होती हैं जो चालनी नलिका की कोशिकाओं से संलग्नित रहती हैं। इनकी व सीव ट्यूब्स की सदस्य कोशिका के मध्य की भित्ति में अनेक सूक्ष्म छिद्र होते हैं जिनमें से गुजरने वाले प्लाज्मोडेस्मेटा सीव ट्यूब और सह कोशिका के कोशिका द्रव्यों को संपर्कित करते हैं। कंपेनियन सेल्स में भी रिक्तिकाओं युक्त कोशिका द्रव्य पाया जाता है जिसमें एक स्पष्ट केंद्रक होता है। कंपेनियन सेल्स और सीव ट्यूब्स इन दोनों का ओरिजिन एक ही मेरिस्टेम से होता है। इनफैक्ट इन दोनों को बनाने वाली कोशिका एक ही होती है। Sieve tube elements and companion cells originate together, both of them originate from a single mother cell. इनका, इनको बनाने वाली मदर सेल सेम होती है, so they are called sister cells, इसलिए इन्हें सिस्टर सेल्स भी कहते हैं। एंजियोस्पर्म्स में तो कंपेनियन सेल्स मिलेंगी, लेकिन जिम्नोस्पर्म्स में जैसे कि कॉनिफर्स में इनके स्थान पर एल्ब्यूमिनस सेल्स पाई जाती हैं जो एंजियोस्पर्म्स की कंपेनियन सेल के समतुल्य हैं। कंपेनियन सेल सीव ट्यूब्स के अंदर प्रेशर ग्रेडियंट को बनाए रखने का कार्य करती हैं। Phloem के अंदर Phloem फाइबर्स भी पाए जाते हैं जो वास्तव में स्क्लेरेनकाइमेटस होते हैं। इन्हें बास्ट फाइबर्स भी कहते हैं। ये मच इलोंगेटेड अनब्रांच्ड होते हैं और इनकी एंड्स जो होते हैं वो पॉइंटेड होते हैं नीडल जैसे। प्राइमरी Phloem के अंदर ये सामान्यतः नहीं पाए जाते, जबकि सेकेंडरी Phloem में ये पर्याप्त मात्रा में उपस्थित होते हैं। इनका कार्य सीव एलिमेंट्स को मैकेनिकल सपोर्ट प्रोवाइड करना है। क्योंकि ये स्क्लेरेनकाइमेटस हैं तो मैच्योरिटी पर इनका प्रोटोप्लाज्म नष्ट हो जाता है और ये डेड हो जाते हैं, तो यह Phloem का डेड एलिमेंट है। चौथा Phloem का हिस्सा होता है Phloem पैरेन्काइमा। इसकी कोशिकाएं लिविंग इलोंगेटेड होती हैं जिनकी वॉल थिन होती है। इन मृदुत्तक कोशिकाओं में सामान्यतः भोजन संचय का कार्य किया जाता है। इनमें अनेक प्रकार के क्रिस्टल, श्लेष्मीय पदार्थ और टैनिन इत्यादि भी हो सकते हैं और इनमें स्टार्च और ऑयल भी भरा रह सकता है।
इस प्रकार आज हमने Phloem की संरचना, टेरिडोफाइटा जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म्स के Phloem में अंतर और इसके जो डिफरेंट एलिमेंट्स थे उनके आपस में एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेट होकर कार्य करने को समझा।